Shri Krishna गोविंद हरे मुरारे। भगवान कहते हैं कि कई एक विद्वान जिन्होंने ये कहा कि सभी कर्म दोष युक्त हैं और सभी कर्मों को छोड़ देना चाहिए, सो बात सही नहीं है। त्याग वर्सेस संन्यास। त्याग क्या है? कर्मों को छोड़ देना। भगवान कहते हैं कि कर्मों को छोड़ देना अच्छी बात नहीं है। निषिद्ध कर्मों को छोड़िए, पाप कर्मों को छोड़िए, अशुभ कर्मों को छोड़िए, पर जो करने लायक कर्म है उनको भी छोड़ दे, ये तो कोई बुद्धिमत्ता नहीं। यज्ञ, दान, तप, ये कर्म त्यागने योग्य नहीं होते। आप किसी त्यागी से पूछिए क्या आप सारा दिन क्या करते हो, वो कहते बस गंगा किनारे बैठे रहते। कोई कोई थोड़ा बहुत नाम जप कर ले, कोई कोई थोड़ा बहुत कुछ पाठ कर ले, और उसके बाद उसके बाद बस बैठे हैं। वो बैठे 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 खाली मूड होते रहते और त्याग की कंपटीशन चलती रहती। तूने ये त्यागा, मैं ये त्यागता हूं, तूने ये त्यागा, मैं ये त्यागता हूं, तूने ये त्यागा, मैं ये त्यागता हूं। फिर ऐसे त्यागियों के आसपास ऐसे लोगों का जमघट भी बन जाता है जो उनकी त्याग की गुणगाथा गाएंगे। और हमारे मुनि आपके मुनि से बड़े त्यागी हैं, इसके लिए पोस्टर, पर्चा, इश्तेहार, अखबार में विज्ञापन, कितने बड़े त्यागी। एक ने कहा मुझे दस साल हो गए अन्न नहीं खाया, दूसरा कहता मुझे बीस साल हो गए मैंने अन्न नहीं खाया, एक कहता मुझे तीस साल हो गए मैंने अन्न नहीं खाया। जैसे वो कहते हैं ना मेरे पास लाख रुपया, वो कहता मेरे पास करोड़ रुपया, वो कहता मेरे पास दस करोड़ रुपया। जैसे भोगी अपने धन के लिए एक दूसरे के साथ कॉम्पिटिटिव हो जाते हैं, एक दूसरे से ईर्ष्या भी करते हैं, फिर इसी तरह से त्यागियों के मध्य भी आपस में उनके ऐसा कंपटीशन चलता रहता है। बुद्ध पहले अति भोगी रहे, फिर बुद्ध अति त्यागी हो गए। इतने त्यागी हो गए कि लोग एक समय अन्न खाते थे, उन्होंने एक समय का अन्न भी छोड़ दिया। पूरे एक दिन में सिर्फ एक चावल का दाना खाते थे। पूरे दिन में एक चावल का दाना, दिन भर वो बैठे अभ्यास कर रहे हैं। कितने दिन चलेगा शरीर?
और एक दिन इतने कमजोर हो गए, हड्डियों का ढांचा शरीर रह गया। और एक छोटी सी नदी की धारा थी, उस धारा को लगे पार करने पर कमजोरी के मारे गिर गए, बेहोश हो गए। कुछ समय बाद जब होश आया, जैसे तैसे अपने शरीर को रेंग के बाहर किनारे पर लाए, पेड़ के साथ पीठ टिकाई, सिर की टेक लगाई और तब उनके चित्त में यह विचार आया कि इस तरीके से, इस त्याग के मार्ग से तो मैं ये छोटी सी नदी नहीं तर पाया हूं, तो मैं भवसागर कैसे तरूंगा। यह बोध उनको हुआ कि इस प्रकार से शरीर को सताने से कुछ हासिल होगा नहीं। और आदमी कितना कम कर सकता है, पूरे दिन में एक चावल का दाना खाए, इससे अधिक त्याग और क्या करेगा कोई। और वहीं वो शांत चित्त से बैठे हुए थे कि दूर एक स्त्री गीत गाती हुई निकल रही थी और गीत के भाव थे कि अपनी वीणा के तार को इतना भी न कसो कि टूट जाएं और अपनी वीणा के तार को इतना भी ढीला न छोड़ो कि स्वर न बजे। यहीं से बुद्ध के भीतर एक नया विवेक जागृत हुआ। न भोग न त्याग, मध्यम निकाय, मध्य मार्ग सही होता है, the middle path. त्यागी को अपने त्याग का अभिमान है, भोगी को अपने भोग का अभिमान है, तो सन्यासी कौन है? सन्यासी वह नहीं जिसने कर्मों का त्याग किया। सन्यासी वो है जो करने योग्य सभी कर्मों को करता है, पर कर्म के किसी फल की चाहना उसको नहीं होती। त्यागी के पास स्त्री नहीं है, पुत्र नहीं है, मकान नहीं है। और इस लिहाज से देखा जाए तो सन्यासी के पास स्त्री भी है, पुत्र भी है, घर भी है, मकान भी है, यज्ञ दान तप कर रहा है। यज्ञ कौन करेगा? जो धन अर्जित करेगा यज्ञ वही कर सकता है, दूसरा कैसे करेगा? यज्ञ की जो सामग्री है, यज्ञ में इस्तेमाल होने वाली लकड़ी है, घी है, धूप दीप है, दान दक्षिणा है, भोजन है, अन्न है जो दान दिया जाएगा, वो सब सामग्री को खरीदने की सामर्थ्य किसमें होगी? जिसके पास धन होगा। त्यागी ने तो धन छोड़ दिया, अब वो धन तो है नहीं तो सामान कहाँ से खरीदेगा, तो यज्ञ कहाँ से करेगा? अन्न दान, वस्त्र दान इत्यादि करने के लिए भी तो धन चाहिए। जिसने धन कमाया नहीं है वो दान कैसे करेगा? त्यागी क्या दान करेगा? त्यागी क्या दान करेगा? उसके पास तो है ही कुछ नहीं, क्या छोड़ेगा वो?
संन्यास क्या है? करने योग्य सभी कर्मों को करता है, पर कर्म की इच्छा, कर्म के फल की इच्छा नहीं रहती है और अपने चित्त को वो अपने साथ जुड़े हुए इन सभी कर्मों या इन सभी संबंधों से अपने आप को निर्लिप्त रखता। स्त्री छोड़ करके मुंड मुंडाना मुश्किल काम नहीं है, पर स्त्री तुम्हारी साथ में हो और तुमको उसकी दासता ना हो और तुमको उसकी आसक्ति ना हो, ये ज्यादा मुश्किल काम। जिन लोगों ने जबरदस्ती विवेक के अभाव में संसार त्यागा, कभी उनके चित्त में गहरा उतर के देखिए, क्या वो सच में ब्रह्मचारी हैं? अपने मन को, अपने तन को वो सताते रहते हैं, सताते रहते हैं। अन्न भी इसीलिए नहीं खाते हैं कि अन्न खाएंगे तो अन्न से चित्त में वासना जगेगी। ऐसी कितने ही जो पारंपरिक इस सोच वाले गुरु हैं, उनकी ऐसी पुस्तकें छपती हैं, ब्रह्मचारी को प्याज नहीं खाना चाहिए, ब्रह्मचारी को दिन में सोना नहीं चाहिए, ब्रह्मचारी को बाथरूम में ज़्यादा देर नहीं रहना चाहिए, ब्रह्मचारी को अपने गुप्तांगों को ज़्यादा छूना नहीं चाहिए, ब्रह्मचारी को स्त्री को देखना नहीं चाहिए, ब्रह्मचारी को लाल मिर्च खानी नहीं चाहिए। माने ये ये काटो, ये काटो, ये काटो, ये काटो, ये काटो। बोले मिर्च क्यों नहीं खाओ? बोले मिर्च खाएगा तो काम इच्छा जगेगी। रात्रि में दूध न पिए, अश्लील चित्र ना देखे, किसी स्त्री को ना देखे, और स्त्री कोई दिखे तो उसमें माता बहन पुत्री का भाव करे। अब देखिए, आप सब तरफ से रोक लगा रहे, सब तरफ से मन को मारा जा रहा है। पर क्या इस तरह से मन को मारा जाएगा? क्या इस तरह से वो अपनी काम इच्छाओं से मुक्त हो जाते हैं? नहीं होते। आप किसी ब्रह्मचारी, किसी साधु वेश में रहने वाले से बहुत प्रेम से उससे मैत्री करिए और बहुत प्रेम से उसको पूछिए, और अगर वो ईमानदारी से तुमको जवाब दे सके तो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि ये बड़ा मुश्किल काम है। उससे पूछिए, क्या आपके अंदर काम इच्छा जगती? अच्छा, दिन में तो अपने मन को वो मार लेगा, पर रात्रि में क्या करेगा? रात्रि स्वप्न में वीर्यस्खलित हो जाएगा अथवा हस्तमैथुन करेगा। और अगर करता है तो गिल्टी होता है, नहीं करता है तो उसका शरीर उससे लड़ता है।
और फिर वो उतने जोर से और जोर से उपवास करता है, फिर पश्चाताप में उपवास करता है। संन्यास क्या है? संन्यास है कि तुम्हारे भीतर तुम्हारा विवेक इतना जागृत हो गया है, इतना जागृत हो गया है कि एक क्या दो क्या, अगर हजारों स्त्रियां ऐसे पुरुष के सामने आके नग्न होके भी पड़ जाएं तो भी उसके चित्त में, उसके शरीर में कोई ऐसी चाहना जगती नहीं है। इसे कहते ब्रह्मचर्य। प्याज ना खाओ, मिर्च ना खाओ, ये ना करो, वो ना करो। अगर इतना ही सहज होता तो कबीर साहब ने फिर ये बात कही थी कि फिर तो हिजड़ों को तो ब्रह्म जरूर मिल जाना चाहिए, उन्हें तो यौन इच्छा होती ही नहीं। पर क्या उनको ब्रह्म की प्राप्ति हो जाती है? ये एक ऐसा कड़वा सच है जिस सच से इस देश के मुनि और साधु इनकार करना चाहें तो भी इनकार नहीं कर पाएंगे, पर इस सच को वो स्वीकार भी नहीं कर पाएंगे। इसलिए वो दिन रात जोर जोर से शोर मचाते रहते हैं, अपनी इंद्रियों का दमन करो, दमन करो, दमन करो। याद रहे, गीता ये सिखा रही है कि हमें ज़बरदस्ती इंद्रियों का दमन नहीं करना है। सत्य क्या है, असत्य क्या है, विवेक के पूर्वक हमको समझना होगा और सिर्फ समझ के द्वारा ही हम इन चीज़ों से बाहर आ सकते हैं। लेकिन अगर किसी चीज़ की तुम निंदा करते रहोगे तो भी तो तुम उसी चीज़ से जुड़े रहते हो, जैसे कोई उसकी, अ, उपमा गाता रहे। जैसे काम की उपमा गाने वाले अगर काम से जुड़े हुए हैं तो काम की निंदा करने वाले भी तो काम से जुड़े हुए। और सन्यासी कौन है? जो ना जुड़ता है और ना निंदा करता है। ये इतनी क्रांतिकारी बात है, इतनी क्रांतिकारी बात है जो जल्दी किए लोगों को समझ भी नहीं आती। भोगी कौन होता है ये तुम्हें जल्दी समझ आती है, सबको पता ही है। त्यागी कौन होता है वो भी जल्दी से समझ आ जाती है, पर सन्यासी कौन होता है ये समझ नहीं आती। और कभी-कभी भूल से तुम त्यागियों को सन्यासी समझने लग जाते हो, पर ये बात सत्य नहीं है। सन्यासी कौन है? जो शास्त्र जिन कर्मों की अनुमति देता है वो उन सभी कर्मों को करता है। शास्त्र किसकी अनुमति देता है? यज्ञ, दान, तप। अब फिर वही बात आ जाती है, यज्ञ करने को, दान करने को धन का उपार्जन करना पड़ेगा। तो धन का उपार्जन करेगा तो इसका मतलब व्यापार या कोई नौकरी या कोई व्यवसाय भी करना पड़ेगा।
और व्यवसाय कर रहा हो पर धन की लालसा नहीं हो। क्या धन की लालसा के बगैर भी व्यापार हो सकता है? हाँ, बिल्कुल हो सकता है। कृष्ण यही तो करते रहे। समस्त पदार्थ ईश्वर के हैं और हम ईश्वर के दास हैं, हम ईश्वर के गुलाम हैं। उसकी दी हुई इस दुकान पर बैठ रहे हैं और वो ही खुद ग्राहक बन के आता है और जितना मुझे मुनाफा लेना चाहिए मैं उतना ही मुनाफा लेता हूँ, किसी की गर्दन नहीं काटता हूँ। और जो मुनाफा मेरे पास आया उसमें से भी मैंने दस प्रतिशत या कहीं ने तो बिल्कुल पचास प्रतिशत ही निकाला और उसको धर्म अर्थ में खर्च कर दिया, गुरु की सेवा में प्रस्तुत कर दिया, संसार में जहाँ कहीं ज़रूरतमंद थे उनकी सेवा में प्रस्तुत कर दिया। क्योंकि बाहर से जो दीनहीन अनाथ दिख रहा है, अंदर से तो ब्रह्म ही है। तो ब्रह्म की दी हुई, परमेश्वर की दी हुई दुकान, परमेश्वर के दिए हुए धन से परमेश्वर के ही इन सभी स्त्री और पुरुषों की सेवा किसकी करी? स्त्री पुरुष की सेवा करी? बोले नहीं, मैंने तो परमात्मा की ही करी। इसीलिए भारत में ये अद्भुत प्रथा है, पहले तुम दान देते हो और दान के बाद फिर दक्षिणा भी देते हो। दान के बाद दक्षिणा क्यों? जिसको तुमने अन्न या वस्त्र या पैसा दिया है, तुम उसको ऊपर से दक्षिणा फिर इसलिए देते हो कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मेरी इन वस्तुओं को स्वीकार किया। नहीं करते तो? नहीं करते तो? नहीं लेते तो? तो उसके लिए भी वो धन्यवादी होता है। तो दक्षिणा है धन्यवाद और दान है जो कर्तव्य है वो तो देना ही था। कबीर साहब का ये भी प्रसिद्ध वचन है, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा न रहूं साधु न भूखा जाए। मेरे द्वार से कभी कोई खाली ना जाए, पर इतना तो हो मेरे पास। इसीलिए कबीर जिंदगी भर खड्डी चलाते रहे, कपड़ा बुनते रहे, बुने हुए कपड़े को बाजार में बेचते रहे और जितना धन उनके पास उपलब्ध होता उस धन को वो फिर लोगों के लिए खर्च करते थे। क्या कबीर सन्यासी नहीं है? क्या आप कबीर को सन्यासी नहीं कहोगे? हालांकि उनका न तो सिर घुटा हुआ है, न ही उन्होंने कौपीन बांधी, न ही उन्होंने लंगोटी बांधी, न ही उन्होंने गंगा किनारे डेरा किया, न ही उन्होंने ऐसा कोई कर्म किया, कोई ऐसा बाहर से चिन्ह नहीं रखा कि शरीर पे भभूत लगाई हो, कि बालों की जटा बनाई हो, लेकिन कबीर फिर भी सन्यासी है।
कबीर के विषय में कुछ लोगों का यह कहना है कि उन्होंने विवाह नहीं किया था, कुछ लोगों का कहना है उन्होंने विवाह किया था। और मैं ये कहती हूँ, विवाह मायने कहाँ रखता है, पर जो भोगी है ना वो सब साबित करना चाहते हैं कि कबीर भी हमारी तरह गृहस्थी थे। जो त्यागी हैं वो साबित करना चाहते हैं कि कबीर तो त्यागी थे, पर सत्य यह है कबीर न भोगी थे न कबीर त्यागी थे, कबीर तो एक सन्यासी थे। गुरु नानक न भोगी है न त्यागी, सन्यासी है। चैतन्य महाप्रभु विधि विधान के अनुसार देखें तो विष्णु प्रिया से इनका विवाह भी हुआ, दो विवाह हुए थे इनके। फिर उसके बाद इनका, इन्होंने त्याग दिया सब कुछ, तो त्यागी भी हो गए थे, तो भोगी भी थे त्यागी भी थे। पर अगर उनके हृदय में झांकें और अगर कृष्ण के इन वचनों को आधार बनाएं तो चैतन्य महाप्रभु कौन है? सन्यासी हैं। खैर, चैतन्य महाप्रभु को तो ऐसा कहा जाता है कि Shri Krishna का ही वो अवतार थे। उनके लिए ऐसा कहा जाता है कि वो Shri Krishna के ही अवतार थे, प्रेम के अवतार थे, ज्ञान के अवतार थे, इसलिए भोग के त्याग दोनों ही लीला थी और कुछ भी नहीं। जो लोग ये कहते हैं कि काम्य कर्मों को त्यागो, वो तुम्हें त्याग होने की बात तो सिखा रहे हैं, पर तुम्हें सन्यासी होने की बात नहीं सिखा रहे। देखिए, ये एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन है लोगों के दिमाग में। वो सोचते हैं जो त्यागी है सो सन्यासी है। नहीं, जो त्यागी है जरूरी नहीं वो सन्यासी हो। और ये भी संभव हो सकता है कि जो दिखने में गृहस्थी है, भोगी है, वो अंदर से सन्यासी हो। मैं फिर से इसको दोहरा रही हूं, तीसरे श्लोक को। त्याज्यम दोषवदित्ये के कर्म प्राहुर्मनीषिणः यज्ञ दान तपः कर्म न त्याज्यमिति चापरे। जो ऐसा कहते हैं सभी कर्म दोष युक्त हैं इसलिए इनको त्यागने चाहिए, जो ये बात कह रहे हैं वो समझते नहीं हैं। और दूसरे विद्वान ये कहते हैं कि यज्ञ दान और तप रूप कर्म त्यागने के योग्य नहीं है। अब भगवान कहते हैं कि देख, दोनों बातें मैंने कह दी, अब मेरा निश्चय क्या है तो वो सुन। निश्चयं मृणु मे तत्र त्यागे भरतस्तमः त्यागो हि पुरुषव्याघ्रः त्रिविधः संप्रकीर्तितः।
हे अर्जुन, उस त्याग के विषय में तू मेरे निश्चय को सुन। हे पुरुष श्रेष्ठ, त्याग सात्विक, राजस और तामस तीन प्रकार का कहा गया है। तो अभी तो पहले वो त्याग के विषय में अपनी बात को फिर से कहने वाले हैं। त्याग तीन तरह का है, सत्व, रज और तम। यज्ञ दान तपः कर्म न त्याज्यम कार्यमेव तत्। यज्ञो दानम तपश्चैव पावनानि मनीषिणाम। यज्ञ दान और तप रूप कर्म त्यागने के योग्य नहीं है, किंतु निसंदेह करना कर्तव्य है। यज्ञ दान और तप ये तीनों ही बुद्धिमान पुरुषों को पवित्र करने वाले हैं। पहली बात फिर कह देती हूँ, यज्ञ दान तप कौन करेगा? जो पहले धन का उपार्जन करेगा वही तो कर सकेगा। देखिए, आज के समय में तो बात निश्चय ही ये लागू होती है, पर पहले समय में भी ये बात निश्चय ही लागू होती थी। धन होगा तो यज्ञ करेगा ना, धन होगा तो दान करेगा ना। तो धन कैसे होगा? जब काम करेगा। तो जब काम करेगा तो फिर कर्म का त्याग तो बात पूरी बनती नहीं ना, कर्म का त्याग हो कैसे सकता? एक सज्जन ने अपने गुरु को ये बात कही थी, उन्होंने कहा गुरुदेव मैंने पंद्रह साल काम किया, बिजनेस किया और पंद्रह साल में अपने बच्चों को पढ़ा लिया, अपना मकान बना लिया और बिजनेस भी मेरा अच्छा सेटल हो गया। अब मेरे बच्चे जो हैं वो अपनी आयुष के हिसाब से समझदार भी हैं, अक्लमंद भी हैं और अब उन्होंने अपनी अपनी नौकरियां कर ली हैं। तो आज के बाद से काम तो मैं करूंगा, लेकिन अपने खर्चे पानी के बाद मैंने जितने मेरा व्यवसाय में या घर में जितना थोड़ा बहुत मेरी मेरे और मेरे पत्नी के लिए जितना चाहिए, उस खर्च के बाद जितना धन है सो धन मैं समस्त आपकी सेवा में अब हाजिर करूंगा। अब मैं आपकी सेवा करने के योग्य हो गया, क्यों घर की जिम्मेदारी मेरी पूरी हो गई। मेरी जिम्मेदारी मेरे पुत्रों और पुत्री के प्रति तब तलक थी जब तलक वो अपने पैर पे खड़े नहीं हो गए, तो उनके लिए कमा रहा था। आज वो अपने पैर पे खड़े हो गए, पुत्री का विवाह हो गया है, उसको जो मैंने देना था स्त्री धन मैंने उस समय दे दिया है। और पुत्र जो हैं वो ये कहते हैं कि पिताजी आपने हमें इतना योग्य बनाया है, अब आपकी इच्छा हो काम करिए, आपकी इच्छा हो काम ना करिए, अब हम कमाएंगे और आपके लिए सेवा करेंगे, तो आप अपने लिए निर्णय खुद करिए। तो मैंने ये सोचा है मेरे लिए निर्णय अब ये है, आज तक परिवार के लिए कमाया, अब मैं अपने गुरु के लिए कमाऊंगा। मेरे गुरु के प्रचार कार्य में जैसी आवश्यकताएं हैं उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अपने गुरु स्थान को सपोर्ट देने के लिए। अब मैं, मेरा शरीर स्वस्थ है और मैं काम किए बगैर रह भी नहीं सकता हूँ। आश्रम में रहता तो मीनियल जॉब करता, फिजिकल जॉब करता, शरीर से जॉब करता, तो जब यहाँ बैठ करके मैं धन उपार्जन कर सकता हूँ, तो अब आज के बाद से गुरुदेव आपके लिए अब मुझे ये निर्देश दीजिए कि सुबह में और रात्रि में कुछ विशिष्ट मुझे करना हो तो बतलाइए, अन्यथा जो आपने पहले मुझे सिखाया वो तो मैं कर ही रहा हूँ। कितने लोग सोचते हैं इस तरह से। एक ने कहा जी जिनके पुत्र ना लायक हों वो क्या करें। देखिए, जिनके पुत्र नालायक हैं ऐसे पिता को ये समझ लेना चाहिए कि नालायक के लिए वो जिंदगी भर कमाते कमाते मर जावें तो भी कोई फायदा नहीं होने वाला, वो जो कमाएंगे वो सब डुबा जाने वाला। तो नालायकों को उनके ऊपर ही छोड़ना पड़ेगा। और जिनकी संतान लायक है तो उनके लिए तो चिंता ही क्या, वो तो अपने लिए कर ही लेंगे। जीवन एक यज्ञ है, इस यज्ञ में आपके द्वारा कर्मों की आहुति पड़नी चाहिए। और कर्म भी कैसे? निष्काम कर्म। और निष्काम कर्म किसको कहते हैं? जिसके फल में आसक्ति ना हो, जिसमें आपको कोई पुरस्कार भी नहीं चाहिए हो, आप कर्म भी कर रहे हैं, कर्म से जो आपको फल प्राप्त होता है सो सब तुम भगवान के ही अर्पित कर देते हो। तो बताइए आपको कौन सा कर्म फिर बांध सकता है? तुम फंसते तब हो जब तुम ये कहते हो मैं कर्म कर रहा हूं और मेरे लोगों के लिए कर्म कर रहा हूं। ये मैं मेरी के कहते ही फंस जाते हो और मैं मेरी से मुक्त होते ही आप सन्यासी हो जाते हो। मैं फिर कह दूं, जिसको सन्यासी Shri Krishna कह रहे हैं वो बाहर से त्यागी हो ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं। राजा जनक सन्यासी हैं, सन्यासी हैं, राजपाट चलाते हैं, पत्नी है, पुत्री है, राम जैसा जमाता है, दामाद है जिनका, और अंत तक वो सब राजपाट चलाते रहे। और समय आने पर अगर शुकदेव मुनि जैसे त्यागी आए तो उनको भी ब्रह्म विद्या का उपदेश दिया। कहते हैं जब शुकदेव जी आए तो जन्म सिद्ध त्यागी, लंगोटी बांधे हुए, कमंडल हाथ में लिए हुए, खड़ाऊं पहने हुए ये बाबा जी आके खड़े हो गए। बोले जनक से मिलना है, मेरे पिता ने भेजा है, वो मुझ मुझको ज्ञान दें, ऐसी मेरी प्रार्थना है, क्योंकि पिताजी ने बोला है कि जनक ही मुझको ज्ञान दे सकते हैं।
उनका अच्छा ठीक है, आप सभा में जनक अभी व्यस्त हैं, राजा साहब जब फ्री होंगे तो हम आपका संदेश देंगे, तब तक आप इंतजार कीजिए। सुखदेव का संदेश द्वारपाल ने भीतर दिया। जनक कहते हुए उसको बोलो अभी वहीं रहे, अभी कहने की भी जरूरत नहीं, खड़ा रहने दो उसको, अगर रुका रहा तो तीन दिन बाद उत्तर देना, फिर मेरा अभी नहीं देना उत्तर, तीन दिन बाद उत्तर देना कि तुमको तीन दिन बाद मिलेंगे। तीन दिन बाद उत्तर देना है कि तीन दिन बाद मिलेंगे। सुखदेव जी वहीं खड़े रहे, नहीं गए। उत्तर मिला, रुकिए, I'll see you after three days. Sukhdev फिर भी रुके रहे। जनक ने पूछा गए कि नहीं? बोले है। बोले अब एक काम करो, महल का जो कूड़ा कबाड़ा निकले वो छत से उसके सर में डाल देना। त्यागी महाराज आए हैं, बहुत बड़ा अभिमान लाए होंगे साथ में, तो भगाओ। अब कूड़ा कचरा उनके सर में फेंका जा रहा है। सुखदेव शांत, कोई खाना नहीं पूछा, पीना नहीं पूछा, सोओगे कहाँ ये नहीं पूछा। त्यागी के अहंकार को कितनी चोट लगा रहे हैं जनक। सात दिन तक इसी प्रकार महल के द्वार पर खड़े रहे। फिर जनक ने अंदर बुलाया और पूछा क्या इच्छा है? उन्होंने कहा मेरे पिता ऋषि वेद व्यास ने आपके पास भेजा है, कृपया ब्रह्म विद्या दीजिए। उनका ठीक है, आज तुम ठहरो, विश्राम करो, सात दिन से खड़े थे, कल सुबह भी मुलाकात करेंगे, जाओ। तो सेवक जो हैं वो सुखदेव को महल के अंतर कमरे में ले गए। बहुत सुंदर पलंग है, बहुत सुंदर बिस्तर है, बहुत सुंदर भोजन है। सुखदेव ने थोड़ा भोजन किया, भोजन सही में बड़ा स्वाद है। खिलाने वालों ने भी बड़ी प्रीतिपूर्वक ये भी लीजिए, ये भी लीजिए, ये भी लीजिए, जबरदस्ती मनोहार कर करके उनको बहुत कुछ खिला दिया। और जब सुखदेव पलंग पर विश्राम करने के लिए लेटते हैं तो क्या नजर पड़ी कि उनके ऊपर एक नंगी तलवार सूत के धागे के साथ बंधी हुई लटक रही। द्वारपाल बाहर खड़ा है, पर अब कहें भी तो क्या कहें, समझ नहीं लग रही। और ये है कि एक सेवक आया और वो कह रहे ठीक है, यहीं विश्राम कीजिए और सुबह आपके लिए जो आदेश होगा सो हम आपको कहेंगे। तो राजा जनक का ये आदेश है, आप इसी पलंग पे विश्राम करेंगे। अब इसी पलंग पे विश्राम करेंगे मतलब हिल भी नहीं सकते आप।